नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज संडे था तो मैं सोची थोड़ा डिफरेंट कुछ बनाती हूँ। तो आज मैं मॉर्निंग में बनाई हूँ fruit chaat, four types of fruit chaat, तो वो सोची आपके साथ शेयर कर लूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चार तरह की फ्रूटचाट बनाना। तो मैं यहाँ पे फ्रूट्स ले ली हूँ। मेरे पास अनार अवेलेबल था तो मैं अनार ले ली हूँ छिलके। एप्पल था तो एप्पल को वॉश करके मैं यहाँ कट करके ले रही हूँ। मेरे पास नाशपाती भी अवेलेबल था, नाशपाती को भी मैंने चॉप कर लिया है। बनाना को भी मैं कट करके ले रही हूँ। आपके पास जो भी फ्रूट्स अवेलेबल हो आप उससे बना सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स भी आप डाल सकते हैं। तो चलिए आगे प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बाउल ले लेते हैं। इस तरह का मैं चार बाउल ले रही हूँ। आपके पास जो भी बाउल हो जिसमें आप सर्व करने वाले हैं तो उस तरह का ले लें और सब पे थोड़ा थोड़ा डाल दें फ्रूट्स जो हमने कट करके रखा था। आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब सबसे पहले नंबर वन स्टार्ट करते हैं। तो नंबर वन में मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ चाट मसाला। ये बिल्कुल कॉमन सा बना रही हूँ मैं, जो आमतौर पे लोग बनाते हैं। और इसमें मैं डाल दूँगी लेमन जूस। आपके पास अगर शुगर पाउडर है ना तो वो भी थोड़ा सा ऐड कर दे तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। मैं यहाँ पे नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो हनी भी ऐड कर सकते हैं। और इसे मिक्स कर दे, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। सेकेंड टाइप मैं आपको बता रही हूँ, तो इसमें मैं डालने वाली हूँ चाट मसाला। चाट मसाला तो बस डलता ही है क्योंकि ये है फ्रूटचाट। तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ चाट मसाला और मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ रूह अफ़ज़ा। जी हाँ, रोज़ सिरप इसमें ऐड कर दे, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया है ना तो एक बार प्लीज़ ज़रूर इसे ट्राई करें और अच्छे से कर दे मिक्स। उसके बाद इसको खाएं, बहुत मज़ा आता है। चलिए अब थर्ड टाइप इसकी बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें भी डाल दी हूँ ढेर सारा चाट मसाला। अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कंडेंस्ड मिल्क। जी हाँ, शायद आपने कभी सुना भी नहीं होगा, बट एक बार आप इसे ट्राई करके ज़रूर खाएं, ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। बच्चों को तो ये बहुत पसंद आता है। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से कर दें मिक्स, उसके बाद इसे सर्व करें, बहुत मज़ेदार ये बनता है कंडेंस्ड मिल्क के साथ फ्रूटचाट। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है हमारा। थर्ड टाइप भी हो गया बिल्कुल। अब मैं आपको फोर्थ टाइप बताती हूँ। ये देखिए, ये ले ली हूँ मैं फ्रूट्स। अब इसमें ऐड करने वाली हूँ मैं चाट मसाला। जी हाँ, मैं यहाँ पे डाल दी हूँ चाट मसाला। अब मैं यहाँ पे ठंडा ठंडा रबड़ी ऐड करने वाली हूँ। जी हाँ, मैं घर पे रबड़ी बनाई हुई थी तो मैं सोची एक बार रबड़ी वाली भी आपको शो कर दूँ। रबड़ी वाली तो बहुत ही मज़ेदार लगती है, शायद ये भी आप फर्स्ट टाइम सुन रहे होंगे। तो रबड़ी वाली चाट मसाला बना चाट बना के आप फ्रूटचाट बना के खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो देखिए हमारे फोर्थ टाइप जो चाट है ना, फ्रूटचाट बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो आप डिफरेंट डिफरेंट डे में डिफरेंट डिफरेंट चाट बना के आप खा सकते हैं इस तरह से। देखिए कितना मज़ेदार दिख रहा है और बच्चे को भी डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर भी मिलेगा खाने को। तो अगर आपको इसमें से कोई भी एक भी अगर पसंद आती है ना तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें और एक बार ज़रूर ट्राई करें इसे।
देखिए कितना मज़ेदार दिख रहा है ये। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ Nidhi kitchen lifestyle को सब्सक्राइब कर दें और पास ही दिखेगा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलें। Thank you so much for watching.